मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। अब निवास प्रमाण पत्र के लिए छत्तीसगढ़ के किसी स्कूल में प्राइमरी में पढ़ा होना जरूरी कर दिया गया है। सरकार ने इस सीजन से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर दाल खरीदने का भी निर्णय लिया है। वहीं बहुप्रतीक्षित पेसा कानून को लागू करने का भी फैसला लिया गया। मंत्रिपरिषद के फैसलों की जानकारी देते हुए कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया कि सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने और राज्य में दलहनी फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए दाल को भी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदने का फैसला किया है। इस खरीफ सीजन में सरकार अरहर, उड़द और मूंग की फसलों को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदेगी। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि पेसा कानून को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, अब उस पर काम शुरू हो जाएगा। यह कानून अधिसूचित क्षेत्र की ग्राम पंचायतों को सशक्त करेंगी। इसी तरह राज्य सरकार ने पेट्रोल की बढ़ती कीमतों को ध्यान में रखते हुए छत्तीसगढ़ में इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रिक वाहन नीति को मंजूरी दी है। इसके जरिए सरकार ने 2027 तक कुल नए पंजीयन का 15 फीसदी वाहनों को इलेक्ट्रिक में बदलने का लक्ष्य तय किया है। इसके लिए उत्पादकों और विक्रेताओं को करों में रियायत दी जाएगी। वहीं ऐसे वाहन खरीदने वालों को रोड टैक्स में छूट देने की भी घोषणा की गई है। सरकार चाहती है कि आने वाले पाँच सालों में राज्य में चार लाख इलेक्ट्रिक वाहन सड़कों पर दौड़ने लगे। इसी तरह राज्य सरकार ने बीस पोक पॉलिसी को भी मंजूरी दी है। इसमें राज्य में पचास हजार से ज्यादा रोजगार के अवसर पैदा होंगे।